हेलो एवरीवन, इस वीडियो में हम ऐसी वैकेंसी डिस्कस करने वाले हैं जिसमें ना तो कोई एग्ज़ाम होना है, इसमें डायरेक्ट एंट्री होनी है। वो वैकेंसी है gramin dak sevak. Application are invited from the eligible candidate for engagement of. इसमें वैकेंसी की जो पोस्टों की संख्या है वो भी अच्छी खासी है, अड़तीस हज़ार नौ सौ छब्बीस पोस्ट हैं। इसमें एप्लीकेशन दो मई 2022 से शुरू हो गए हैं। जो लास्ट डेट है अप्लाई करने की वो है पाँच जून 2022। तो आप 20 मई के पहले ही अप्लाई कर लीजिए, फिर बाद में क्योंकि सर्वर डाउन हो जाते हैं। इसके बाद हम कैटेगरी देख लेते हैं। इसमें दो कैटेगरी हैं, एक है ब्रांच पोस्ट मास्टर, एक है असिस्टेंट ब्रांच पोस्ट मास्टर या फिर डाक सेवक इसी को हम कहते हैं। इसमें बारह हज़ार सैलरी है बीपीएम की, एबीपीएम की है दस हज़ार। एक चार घंटा इसमें आपको वर्क करना होगा। यह लेवल वन में सैलरी है, यानी कि जब आप चार घंटा काम करेंगे तब आपको इतनी सैलरी दी जाएगी। इसमें हम एलिजिबिलिटी देख लेते हैं तो मिनिमम एज है अठारह वर्ष और जो अधिकतम आयु रखी गई है वो भी अच्छी खासी है चालीस वर्ष। यानी कि जो 2019 से इंडियन रेलवे की जो वैकेंसी है उनका इंतज़ार कर रहे थे, तो अभी जो इसमें जो एज रखी गई है तो वो भी फॉर्म भर सकते हैं जिनकी तब होने वाली थी। इसमें एज रिलैक्सेशन भी दिया जाएगा। एस सी एस टी के लिए फाइव ईयर, ओ बी सी के लिए three year, E W S के लिए नो रिलैक्सेशन है, पी डब्ल्यू डी के लिए ten years, P W D plus O B C, A फिर परसेंटेज के हिसाब से आपको एज रिलैक्सेशन दिया जाएगा पी डब्ल्यू डी में। इसके बाद एजुकेशन क्वालिफिकेशन पर आते हैं तो इसमें second year school examination pass certificate of tenth standard having passed in mathematics and English, यानी टेंथ क्लास में आपकी जो मार्कशीट है उसमें मैथ और इंग्लिश सब्जेक्ट होना चाहिए, यानी और जो आपकी भाषा है लोकल लैंग्वेज है जो वो होनी चाहिए। Conducted by any recognised board of school education by the government of India. आगे इसमें दिया गया है compulsory knowledge of local language, यानी कि लोकल लैंग्वेज का आपको नॉलेज होना चाहिए। नॉलेज ऑफ साइकिलिंग, साइकिलिंग का भी आपको थोड़ा बहुत नॉलेज होना चाहिए। Knowledge of cycling is a prerequisite condition for all GDS posts. इसमें जो आपकी एप्लीकेशन फ़ीस रहेगी वो हंड्रेड रुपीज़ रहेगी। How to apply, apply आप जो ऑफिशियल वेबसाइट है indian post G D S online dot government dot in से आपको अप्लाई करना है। उसमें name, father's name, mother's name, mobile number, email ID, date of birth, gender, community, PWD, type of disability, percentage of disability, state in which 10th class passed, language studies in 10th class, year of passing 10th class, scanned passport photograph, scanned signature, ये इस उसमें आपको फिल करना है। उसमें आप प्रेफरेंस भी दे सकते हैं। जब आप फॉर्म अप्लाई करेंगे उसके बाद आपको कुछ डॉक्यूमेंट भी अपलोड करने पड़ेंगे। रिसेंट फोटोग्राफ, जेपीजी जो फाइल फॉर्मेट रहना चाहिए, फाइल साइज़ आपकी 15 केबी से ज़्यादा नहीं होनी चाहिए और मैंडेटरी है। इसके बाद सिग्नेचर आता है, ये भी जेपीजी फॉर्मेट में होना चाहिए और 20 केबी इसकी फ़ाइल साइज़ रहनी चाहिए, ये भी मैंडेटरी है। इसके बाद 10th क्लास मार्क्स डिटेल्स उसमें आपको फुलफिल करनी है। आगे हम job profile देख लेते हैं। Branch post master BPM, carrying out transactions of branch post office and India post office payments using the handheld device, mobile device, smartphone. इसमें आपका क्या काम रहेगा कि जो पेमेंट बैंक है आईपीपीबी, इसमें आपको ट्रांजैक्शंस को देखना है ऑफलाइन एंड ऑनलाइन, आपको डिवाइस जो रहेगी उसी से। Marketing of postal product and services, India post payments bank service, various service provided by customer service centre. इसके बाद कुछ पॉइंट ये आते हैं, ये आप नोटिफिकेशन में भी पढ़ सकते हैं, उसकी लिंक हम आपको डिस्क्रिप्शन में दे देंगे, उससे आप डाउनलोड कर लीजिएगा। उसके बाद आता है असिस्टेंट ब्रांच पोस्ट मास्टर, इसके बाद डाक सेवक। अब देख लेते हैं सिलेक्शन इसमें कैसे होगा। तो सिलेक्शन आपका मेरिट के आधार पर होगा। टेंथ में जो आपकी मेरिट रहेगी, जितने आपके परसेंटेज रहेंगे उसी के आधार पर आपका सिलेक्शन होगा, उसी की आपकी कट ऑफ गिरेगी जितनी आपकी कट ऑफ है। आप अपने स्टेट की अपनी डिस्ट्रिक्ट से भी फॉर्म भर सकते हैं और अदर डिस्ट्रिक्ट से भी आप फॉर्म भर सकते हैं, लेकिन जो सर्कल से आप फॉर्म भरेंगे उसी से आपकी अलग-अलग कट ऑफ गिरेगी और उसी में आपका सिलेक्शन होगा। इस वीडियो में हमने आपको indian post office recruitment 2022 की पूरी जानकारी दे दी है। यदि आप किसी भी गवर्नमेंट एग्ज़ाम की तैयारी करना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना। Thank you.